Hello and welcome to the Polity Current Affairs session of Competition Community on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निकहत परवीन खान और आज के सेशन में हम लास्ट वीक मतलब कि 2 से 9 जून के बीच में पॉलिटी के सेक्शन में जो कुछ भी करंट की इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई हैं उन पर नज़र डालने वाले हैं, उसके डायनेमिक पार्ट को और साथ ही साथ अगर उसका कोई बैकग्राउंड या स्टैटिक पार्ट आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो उसे भी देखिए। मैं टाइम टू टाइम इसको आपको रिमाइंड कराते जाती हूँ कि current affairs की अब अप्रोच जो है वो थोड़ी चेंज हो गई है, तो आपके माइंडसेट को अब आपको चेंज करना पड़ेगा। भले ही आपको लगता हो कि वो करंट जो आप एक आध वीडियो में पहले पॉइंट टू पॉइंट पढ़ लिया करते थे, अब उसके लिए इतने सारे वीडियोस आ रहे हैं तो ये हेक्टिक हो रहा है और आपके दिमाग में ऐसे सवाल भी आते हैं कि ये आपके लिए रेलेवेंट भी है कि नहीं। तो देखिए, ये मैं शुरुआत से दोहराते आ रही हूँ जब से हमारे current affairs के नए सेशन स्टार्ट हुए हैं कि जब से ये एग्ज़ाम का पैटर्न चेंज हुआ है अब आपको अपनी अप्रोच बदलनी पड़ेगी। वो पुरानी कन्वेंशनल अप्रोच जिसमें आप सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट करंट को पढ़ते थे, सभी को एक साथ इंक्लूड करके पढ़ते थे, सिर्फ डायनेमिक पार्ट को पढ़ते थे, उसका कोई बैकड्रॉप नहीं, उसका कोई सब्जेक्ट से रिलेशन नहीं पढ़ते थे, अब करंट ऐसा नहीं पूछा जाएगा। आप देखेंगे डायरेक्ट करंट की जो क्वेश्चंस हैं वो भले ही व्यापम वगैरह के एग्जाम में डायरेक्टली आ जाएं, ठीक है, रेलवे, व्यापम, एसएससी में हो सकता है डायरेक्ट आ जाएं, बट जिस तरह से यूपीएससी का अप्रोच रखता है वैसे ही पीएससी ने भी अप्रोच रखनी स्टार्ट कर दी है। इसलिए अभी से आप प्रिपेयर करना स्टार्ट करें। अब बात होती है ना कि अब जो चीज़ें पहले थी अब वैसे ही अप्रोच से आगे भी पढ़ेंगे आप तो उसका आप दूसरों से एज कैसे ले पाएंगे। इस वजह से मैं बार-बार दोहरा रही हूँ कि हमारी इस अप्रोच में जितने भी अलग-अलग वीडियोस आ रहे हैं, भले ही आपको बहुत ज़्यादा डिटेल्ड और कॉम्प्लिकेटेड लग रहे होंगे, अगर आप अभी सिर्फ उसके नोट्स बनाते जाएं, एक अपडेशन के लिए रखें, तो एट the end जब आपके एग्जाम्स नियर आएंगे तो आपके पास एक बहुत ही इलेबोरेट नोट्स बन जाएंगे हर तरह के उन मुद्दों पर जिस पे कुछ भी एक साल में करंट की घटनाएं हुई हैं। और उस वजह से आप देखिएगा, अगर आप जुड़े रहते हैं इन सारे मुद्दों से रिलेटेड, उनके स्टैटिक पार्ट को, हाईलाइटेड पार्ट को पढ़ते रहते हैं, तो लास्ट मोमेंट पे जाके जिस तरह के क्वेश्चंस अभी पूछ रहा है वो क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे। तो कन्वेंशनल अप्रोच को आपको बदलना ही होगा। आप ये ना सोचें कि पहले कैसा होता था, आप ये सोचें कि अब हमें क्या करना है और कैसा होना चाहिए अब बदले हुए पैटर्न के हिसाब से, ठीक है। तो जितने लोग current affairs को अब सीरियसली नहीं ले रहे हैं, वो ये चाहते हैं कि सीधा वन पॉइंट टू पॉइंट आए, ऐसा नहीं है, ठीक। तो अब आप अप्रोच बदलिए, it will be better for you, और आपको इसका जो रिजल्ट दिखेगा वो अगले साल पीएससी के एग्जाम में दिखेगा, जब इन्हीं में से कई चीज़ें जो होती हैं स्टैटिक पार्ट में, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड पार्ट में वो पूछी जाएंगी, ठीक है। तो चलिए वैसे भी ऐसा है कि पॉलिटी के सेक्शन में मैंने आपको बताया था बहुत सारे जो ऐसी चीज़ें जो हमको इंपॉर्टेंट लगती हैं वो सारी चीज़ें आपको एज सच करंटली इंपॉर्टेंट नहीं होती है। मतलब कोई स्टेटमेंट हुआ, किसी पार्टी ने कुछ बोला, कोई स्कैम हुआ, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं होती। सिर्फ कोई अपॉइंटमेंट, कोई सम्मेलन, कोई इंटरनेशनल रिलेशन में कुछ चीज़ें हुई हैं, मान लीजिए कोई समिट्स हुई हैं, तो वो सब इंपॉर्टेंट होती हैं। तो कुल मिलाकर के इस वीक तीन चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं, उन पर हम नज़र डाल लेते हैं। Let's have a news at a flash. सबसे पहले हमारी जो न्यूज़ है वो ब्रिक्स सम्मेलन से संबंधित है। ब्रिक्स की एनुअल समिट नहीं हुई है। ये ब्रिक्स के जो वित्त मंत्री और केंद्र बैंक के गवर्नर हैं, ब्रिक्स देशों के जो आपके फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं और वहाँ के जो सेंट्रल बैंक है गवर्नर, सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर्स हैं, उनका एक वर्चुअल सम्मेलन हुआ। उसके बारे में न्यूज़ है कि कहाँ हुआ, किस मुद्दे पर हुआ। दूसरी न्यूज़ जो आपकी है वो बिम्स्टेक की स्थापना दिवस से संबंधित है। तो बिम्स्टेक जो कि एक जियोपॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका 25वां स्थापना दिवस मनाया गया हाल फिलहाल में। कब मनाया गया ये देखेंगे और बिम्स्टेक क्या है ये भी देखेंगे। और तीसरी न्यूज़ है उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने हाल ही में हुए विधानसभा के उपचुनाव में जीत दर्ज की। वो पहले से वहाँ के सीएम थे लेकिन वो विधायक नहीं थे, तो अभी विधानसभा चुनाव में उन्होंने जीत दर्ज की। इसके दूसरे जो पहलू से हम देखेंगे। और चौथी और जो लास्ट न्यूज़ आज हम कवर करने वाले हैं वो है भारत इजराइल विजन स्टेटमेंट। तो हाल ही में इसराइल के कुछ डिप्लोमेट्स इंडिया आए थे और उनके साथ कुछ वार्तालाप इंडियंस इंडियन डिप्लोमेट्स की हुई है, इंडियन मिनिस्टर्स की हुई है। उसमें हमने विजन स्टेटमेंट को अपनाया है। तो इंडिया और इसराइल का जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं और क्या है विजन स्टेटमेंट, उस पर हम नज़र डालेंगे। ये तीन चार चीज़ें लास्ट वीक में पॉलिटी के सेक्शन में आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए एक एक करके न्यूज़ को देखते हैं। सबसे पहले जो पहली वाली न्यूज़ है वो ब्रिक्स के सम्मेलन से है, जो कि सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स, जितने भी ब्रिक्स देश हैं उनके सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स और जितने भी ब्रिक्स देश हैं उनके वित्त मंत्रियों के बीच में हुई। और जाहिर सी बात है इस वजह से भारत से निर्मला सीतारमन जी ने, जो हमारे वित्त मंत्री हैं, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। ये ब्रिक्स सम्मेलन चीन की अध्यक्षता में हुआ था, मतलब ये एक तरह का वर्चुअल समिट थी। ऐसा नहीं कि कोई पर्टिकुलर जगह पर इसे आयोजित किया गया, ये वर्चुअल समिट थी जिसका अध्यक्ष चीन था। चीन में वहाँ के जो वित्त मंत्री हैं और वहाँ के जो आरबीआई के, या मैं कहूँ वहाँ का जो सेंट्रल बैंक है उसके जो गवर्नर हैं, उन्होंने इसको को प्रिसाइड किया था, को चेयर किया था, ने सह अध्यक्षता की थी। उनका नाम है यी गैंग, जो वहाँ के सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं, और ली यू कुन जो वहाँ के वित्त मंत्री हैं। ठीक है, तो यी गैंग और ली यू कुन जो है इन्होंने अध्यक्षता की थी, चीन में हुआ, ये याद रखें। इंडिया से निर्मला सीतारमन ने पार्टिसिपेट किया था, ये याद रखें। अब इस वर्चुअल समिट का मुद्दा क्या था, किस बात पे चर्चाएं हुई, किस बात पे समझौते हुए? तो ऐसा है कि 2022 के लिए ब्रिक्स वित्तीय सहयोग एजेंडा, यानी ब्रिक्स फाइनेंशियल कोऑपरेशन एजेंडा में हमें क्या कुछ हासिल हुआ है, हमारे क्या अचीवमेंट्स हैं और आगे 2022 में हमें और क्या करना है, इस पर इन लोगों ने मेनली चर्चा की। ठीक, इस पर्टिकुलर ग्रुप में ज़्यादातर जो चर्चाएं होती है वो इकोनॉमी से रिलेटेड होती हैं। तो ये पूरा पूरा फाइनेंशियल कोऑपरेशन ब्रिक्स देशों के बीच कैसे होना चाहिए, क्या क्या इन लोगों ने आगे टारगेट रखा था सस्टेनेबल और इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए, उन पे क्या क्या इनको ब्रेक थ्रूज मिले हैं, उसका एनालिसिस इन्होंने किया और आगे 2022 में वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए उस पर चर्चाएं की। ठीक है, तो याद रखना ब्रिक्स वित्तीय सहयोग एजेंडा पर चर्चा हुई। उसके अलावा इसमें कुछ और चीज़ों पर भी सहमति बनी। समग्र आर्थिक नीति पर सहयोग बढ़ाने पर भी सहमति बनाई गई, यानी inclusive economic policy. Inclusive economic policy का मतलब होता है कि इकोनॉमी की ग्रोथ यानी जीडीपी की ग्रोथ में हर तरह के सेक्टर्स का इक्वल पार्टिसिपेशन। इंक्लूसिव मतलब इसका ये एक मेन एम होता है कि कोई एक सेक्टर से इकोनॉमिक ग्रोथ ना हो, जैसे इंडस्ट्रियल सेक्टर है या सर्विस सेक्टर है या प्राइमरी सेक्टर है और उसके जितने अलाइड सेक्टर्स होते हैं सभी का ऐसा डेवलपमेंट किया जाए कि वो सब के सब इकोनॉमिक ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करें। साथ ही साथ ना सिर्फ सेक्टर्स की बात हो रही है बल्कि इकोनॉमी में पार्टिसिपेट करने वाले जितने तरह के लोग होते हैं उन सबको इंक्लूड किया जाए, हर तरह के फील्ड से, हर तरह के सेक्टर से, और हर वो छोटे बड़े देश जो ब्रिक्स की जद में आते हैं, जिनके साथ ब्रिक्स देशों के बायलैटरल रिलेशंस हैं, उनको कैसे इंक्लूड करके ब्रिक्स देशों का विकास किया जाए, आर्थिक विकास किया जा सके, इस पर मेनली आम सहमति बनी। इंक्लूसिव पॉलिसीज, सबको इंक्लूड करके, ठीक है। उसके अलावा आप देखेंगे ब्रिक्स संयुक्त वित्त मंत्रियों और केंद्र मंत्रियों के गवर्नरों का बयान, बुनियादी ढांचे में निवेश, यानी इन पांचों डेवलपिंग कंट्रीज का जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उनमें कैसा है, किस तरह का इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, उस पर बातें हुई। ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक, आप जानते हैं कि सन 2014 में ब्रिक्स सम्मेलन में न्यू डेवलपमेंट बैंक की अवधारणा आई थी, जो पांचों जो देश हैं ब्रिक्स के उनका एक संयुक्त बैंक है जो पांचों देशों के इन्वेस्टमेंट के लिए खासतौर पे काम करता है। पांचों देश इस बैंक को संचालित करते हैं, तो उसमें क्या परिवर्तन होने चाहिए, आगे वो कैसे काम करेगा, इस पर चर्चा हुई। और BRICS think tank network for finance पर चर्चा हुई। तो इन लोगों ने एक एलीट नेटवर्क बनाया हुआ है थिंक टैंक्स का, यानी कि कुछ विद्वानों का, ब्रिक्स देशों में विकास कैसे किए जा सके, इसकी हाई लेवल एलीट मीटिंग्स होती हैं इस नेटवर्क के जरिए, तो उनमें क्या एजेंडा होना चाहिए, किन किन मुद्दों पर आगे बात होनी चाहिए, इस पर भी चर्चा हुई। ठीक है, तो न्यू डेवलपमेंट बैंक कैसे काम करेगा, इनके थिंक टैंक्स कैसे काम करेंगे, बुनियादी ढांचे पे आगे निवेश कैसे होंगे, इंक्लूसिव इकोनॉमी को हम कैसे आगे बढ़ाएंगे, इन चीज़ों पर मेनली चर्चा हुई है। ठीक है, तो ये तो बात होगी वो थ्योरेटिकल बातें जो अगर थोड़ा सा डिटेल में पूछता है तो पूछ सकता है।
बाकी आपको एकदम जो सिंपल आप पहले जैसे करंट पढ़ते आ रहे थे उसमें से अगर इसमें से कोई एक्सेप्ट्स लेना है तो इतना है कि भाई चीन ने अध्यक्षता की, और जाहिर सी बात है इस तरह से आप कहेंगे कि वर्चुअली ये चीन में आयोजित किया गया, पर ये कोई जगह नहीं थी ना, अध्यक्षता चीन ने की, आयोजन वर्चुअल हुआ था। इंडिया से निर्मला सीतारमन जी ने किया, गवर्नर और वित्त मंत्रियों ने इसमें भागीदारी की, ठीक। और ये सारी बातों पर चर्चा हुई, ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको याद रखना है। स्टैटिक पार्ट पर आए तो फिर से क्योंकि ब्रिक्स हाईलाइट हुआ है तो ब्रिक्स को फिर से हम एक बार देख लेते हैं। वही बात और भी मैंने ब्रिक्स के पहले सम्मेलनों में उसको दोहराया, आज फिर रीइटरेट करती हूँ कि ब्रिक्स जो है उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है। ब्रिक्स उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का एक समूह है। It is an organisation of developing countries. जो दुनिया में डेवलप्ड, डेवलपिंग और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज की अवधारणा है, उनमें जो विकासशील देश होते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज, उनमें जितनी हाईएस्ट अथॉरिटी या मैं कहूँ हाईएस्ट इकोनॉमी वाली डेवलपिंग कंट्रीज हैं, यानी अगर मान लीजिए पंद्रह बीस डेवलपिंग कंट्रीज है, उसमें जो टॉप फाइव इकोनॉमी वाली डेवलपिंग कंट्रीज है उनका समूह है ब्रिक्स, ठीक है। तो विकासशील देशों का, लेकिन विकासशील अर्थव्यवस्थाओं में जो सबसे विकसित हैं, विकासशील में जो सबसे विकसित है, उनका समूह है ब्रिक्स, जिसकी स्थापना सन 2001 में हुई थी। एक्चुअली हिंदी में लिखा गया फॉन्ट में इट इज 2001। इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। इनिशियली इसमें चार मेंबर्स थे। नाम इसका एक्रोनिम है एक्चुअली ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना, ठीक। फिर सन 2010 में इसमें साउथ अफ्रीका शामिल हुआ और इससे इसका नाम हो गया ब्रिक्स, प्लूरल हो गया ये सिंगुलर से, ठीक है। तो 2001 में बना, 2010 में साउथ अफ्रीका शामिल हुआ। पांच सदस्यीय है, डेवलपिंग कंट्रीज का एक ग्रुप है जो मेनली इकोनॉमिक कॉपरेशन के ऊपर काम करता है कि पांच अर्थव्यवस्थाएं डेवलपिंग से जल्द ही डेवलप की कैटेगरी में गिनी जाए, ये उनका उद्देश्य है, ठीक है। समझ में आई बात? तो ये हो गया आपकी पहली news, dynamic part and static part note down करेंगे। बढ़ते हैं हम अगली न्यूज में। सेकेंड वाली न्यूज है, ढाका में बिम्स्टेक का 25वां स्थापना दिवस मनाया गया। तो भाई बिम्स्टेक का देखिए आप यहाँ पे लिखा हुआ है full form, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, Bengal की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग पहल। हिंदी में ज़्यादा खतरनाक है, इंग्लिश में थोड़ा सा अच्छा है क्योंकि वो नाम का एक नाम जो है ना थोड़ा सा रिलेट कर पाते हो, नाम एक एक्रोनिम है इंग्लिश वाले वर्ड का, तो बिम्स्टेक से आप इसको याद कर पाओगे, इसको याद करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो नाम से आपको ये समझ में आ रहा है कि ये एक तरह का जियोपॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है। जियोपॉलिटिकल मतलब एक ऐसी राजनयिक संस्था या एक ऐसी राजनैतिक संस्था जो किसी विशेष भौगोलिक स्थिति के हिसाब से बनाई गई है, और यहाँ पे वो विशेष भौगोलिक स्थिति है बंगाल की खाड़ी। तो ये बंगाल की खाड़ी के इर्द गिर्द जितने देश हैं उनके द्वारा बनाया गया एक संगठन है, इसलिए एक तरह का जियोपॉलिटिकल।
ग्रुप है, ठीक है, और इसलिए इसका नाम है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसमें ना सिर्फ इनमें कौन देश शामिल है ये समझ में आता है, बल्कि किस उद्देश्य से बनाया गया है वो भी अपने आप से नाम से समझ में आता है कि टेक्निकल और इकोनॉमिक कोऑपरेशन के लिए बनाया गया है ये। बंगाल की खाड़ी के इर्द गिर्द जितने देश आते हैं उनके बीच में जो टेक्नोलॉजी है और Economy है उसका म्यूचुअल ग्रोथ कैसा किया जा सके, इस पर प्लान्स एंड प्रोजेक्शंस बनाने के लिए इस ग्रुप को बनाया गया है। ठीक, तो भाई बिम्स्टेक जानते हैं हम, मैंने दोहरा दिया। बात यहाँ पे डायनेमिक पार्ट ये है कि इन्होंने अपना 25वां स्थापना दिवस बनाया, ट्वेंटी फिफ्थ फाउंडेशन डे। दरअसल बिम्स्टेक की जो स्थापना हुई थी वो 6 जून सन उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी और 2022 6 जून को इनका 25 साल फाउंडेशन का पूरा हो गया। तो बस 97 से लेकर 2022 तक के 25 इयर्स पूरे हो जाते हैं, तो इसलिए इसका स्थापना दिवस मनाया गया, 6 जून को मनाया गया। कहाँ मनाया गया? इसके हेडक्वार्टर ढाका में, बांग्लादेश की जो राजधानी है ढाका, वहां पे इसका स्थापना दिवस मनाया गया। ठीक है, तो ये स्थापना दिवस याद रखें, डेट याद रखें, बिम्स्टेक की स्थापना कब हुई थी याद रखें। अब बाकी आ जाती है इसके स्टैटिक पार्ट। क्या था मैंने आपको समझा दिया, स्थापना भी आपने देख ली, सदस्य देश देख लीजिए, क्योंकि अगर मैं बंगाल की खाड़ी के देश बोलती हूँ तो आप तब भी कंफ्यूज होगी, कई लोग अभी तक आपने मैपिंग अच्छे से गो थ्रू नहीं की है, तो हो सकता है कि आप ना पहचान पाएँ। इवन इन देशों को आप एग्जैक्टली नहीं बोल सकते कि बंगाल की खाड़ी को घेरते हैं, कुछ ऐसे भी जो हैं थोड़े से इसके तट से दूर हैं, और कुछ ऐसे भी देश हैं जो बंगाल की खाड़ी में आते हैं वो बट इसके सदस्य नहीं है। इसलिए आपको पता होना चाहिए कि इसमें कौन कौन से सदस्य हैं। कुल मिलाकर के इसमें सेवन मेंबर्स हैं, ठीक, जिसमें से साउथ एशिया के पांच मेंबर्स हैं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल और श्रीलंका। तो देखो भाई, बांग्लादेश हो गया या भूटान हो गया, बांग्लादेश हो गया, भारत हो गया, श्रीलंका हो गया, तो यहाँ पे तो बे ऑफ बंगाल टच होता है। बट अगर आप देखते हैं भूटान, अगर आप देखते हैं नेपाल, तो ऐसा नहीं है कि ये बे ऑफ बंगाल को टच करता है, पर बे ऑफ बंगाल की जो साइड की रिंग है उन उस रिंग में ये देश आते हैं। तो इन सात देशों में पांच साउथ एशियन देश हैं जो कि ये है। और याद रखना इसमें स्पेसिफिकली याद किया जाता है भाई, इसमें पाकिस्तान नहीं आता, हमारे पड़ोसी देश हैं सारे, इधर मालदीव्स नहीं आता, इधर पाकिस्तान नहीं आता, इस तरफ वाले जो हमारे देश हैं वो। और साउथ ईस्ट एशिया यानी दक्षिण पूर्वी एशिया के दो देश आते हैं, म्यांमार और थाईलैंड। म्यांमार और थाईलैंड कुल मिला के सेवन मेंबर्स, पांच इंडिया और इसके इस तरफ के यानी बंगाल की खाड़ी की तरफ के पांच देश, ठीक, और इधर बंगाल की खाड़ी की तरफ के चार देश और इंडिया पांच, और ये दो दक्षिण पूर्वी एशिया के म्यांमार और थाईलैंड, ठीक। और जैसे कि हमने पढ़ा अभी उन्नीस सौ सत्तानवे में बैंकॉक घोषणा, यानी थाईलैंड में बैंकॉक में एक मीटिंग हुई थी जहां पे घोषणा की गई थी कि हम ये सारे देशों का एक समूह बनाएंगे। बैंकॉक घोषणा के बाद इसकी स्थापना हुई थी।
ठीक, अब इनका जो मुख्य उद्देश्य है वो लास्ट में आप देखिए। इसके मुख्य उद्देश्य तीव्र आर्थिक विकास, स्पीडी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हेतु वातावरण तैयार करना, सामाजिक प्रगति में तेजी लाना और क्षेत्र में सामान्य हित के मामलों पर सहयोग को बढ़ाना है। कुल मिलाकर के ये सारे जितने आपके ऑर्गेनाइजेशंस बनते हैं वो किसी न किसी एक सेक्टर में कोऑपरेशन के साथ आगे बढ़ने के लिए बनाए जाते हैं। और जाहिर सी बात है ये सारे या तो अंडर डेवलप या डेवलपिंग कंट्रीज का एक ग्रुप है, तो इस वजह से ये लोग सबसे इंपॉर्टेंट जो फोकस करते हैं वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, स्पीड इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसे हो सके, क्योंकि भूटान, नेपाल जैसे थोड़े कम विकसित देश, इसमें बांग्लादेश जैसे विकसित, कम, कम विकसित देश है, तो इनका मुख्य उद्देश्य होता है कि ये सारे मल्टीलेटरल ग्रुप के ज़रिए इस दे, इस संगठन में जितने दूसरे बड़े देश हैं शामिल, उनके ज़रिए अपना विकास कर सकें। उसके अलावा सबसे मेन इनका जो दूसरा मामला रहता है कि इनके जो कॉमन इंटरेस्ट है, जाहिर सी बात है ज्योग्राफिकली अगर ये एक जगह पर लोकेटेड होंगे तो कल्चर हो, इकोनॉमी हो, पॉलिटी हो, ठीक है, या ज्योग्राफिकल इंटरेस्ट हो, बहुत सारी इंटरेस्ट इनके कॉमन होंगे। किसी क्षेत्र विशेष, किसी संसाधन विशेष का उपयोग करना, या आप देखेंगे कि जिस एरिया में ये पाए जाते हैं वहाँ पे जिस तरह की रिसोर्सेज हैं वो सभी के लिए वैसे ही अवेलेबल हैं, तो उनका दोहन एक साथ कोऑपरेटिव तरीके से ये लोग कैसे कर सके, कॉमन इंटरेस्ट के ऊपर चल कर के ये अपना विकास कैसे कर सके, इस पर प्लान बनाना, इस पर चर्चाएं करना बिम्स्टेक का मुख्य उद्देश्य होता है। ठीक है, हम यूजुअली ये सारे जितने मैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन बताती हूँ इस पर सबसे ज़्यादा नज़र डालते हैं कि इनके एनुअल मीटिंग कब कब होती है, वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है current affairs के लिए। लेकिन अगर आप बीच बीच में कोई पेपर देते रहते हैं तो इस तरह की कोई चीज़ें, अगर कोई स्थापना दिवस हुआ, कोई और तरह की मीटिंग्स हुई अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की, तो वो भी पूछ सकता है जिस लेवल का आप पेपर पूछने लगा है। ठीक है, तो स्टैटिक पार्ट है कि भाई ढाका में स्थापना दिवस मनाया गया पच्चीसवां छः जून 2022 को। ठीक, फाउंडेशन इसका उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था, इसलिए 22 साल के बाद मनाया गया। उसमें कुल सात सदस्य हैं और ये सात सदस्यों के नाम आपको याद रखने हैं। और आर्थिक विकास और समान हितों के लिए काम करना इनका मुख्य उद्देश्य है। फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा। ठीक है, that is it. Second news में इतनी बातें थी जो आपको ध्यान में रखनी थी। तीसरी न्यूज़ इंडिया के अंदर से है, कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से नहीं है, और काफ़ी आपने इसको चर्चा में रही सुने भी हो गया आपने कि उत्तराखंड के जो वर्तमान चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने उत्तराखंड उपचुनाव में चंपावत सीट से जीत हासिल कर ली। देखिए, आप सभी जानते हैं कि हाल ही में सन 2022 में 23 मार्च को इन्होंने मुख्यमंत्री की शपथ ली थी। उत्तराखंड में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसके नतीजों के बाद बीजेपी को मेजॉरिटी प्राप्त हुई थी, बीजेपी की सरकार बनी थी उत्तराखंड में, और ये जो पुष्कर सिंह धामी है वो इनकम्बेंट चीफ मिनिस्टर थे और बीजेपी ने इन्हीं को दोबारा चीफ मिनिस्टर अपॉइंट कर दिया और 23 मार्च को ही चीफ मिनिस्टर अपॉइंट हो गए। ये सभी आप जानते हैं। लेकिन आप ये भी जानते हैं कि ये जो विधानसभा चुनाव हुआ था, जो आम विधानसभा चुनाव था, उसमें पुष्कर सिंह धामी अपनी जो कन्वेंशनल सीट थी खटीमा, वहां से हार गए थे। ठीक, सभी जानते हैं इस चीज़ को कि हार गए थे खटीमा सीट से, लेकिन उसके बावजूद बीजेपी ने इनको सीएम नियुक्त कर दिया था। लेकिन अगर आप संवैधानिक पहलू देखें तो आप ये जानते हैं कि एक विधानसभा में हारा हुआ कैंडिडेट भी सीएम बन सकता है, बशर्ते वो छह महीने के अंदर अंदर विधायक बन जाए। ये जो लास्ट पॉइंट है आपने पढ़ा ही होगा कि सेंट्रल में भी यही है और स्टेट में भी यही है। आप उधर आर्टिकल 75 देख लीजिए, इधर 164 देख लीजिए, इन दोनों में आप देखते होंगे कि ये बात कही गई है कि अगर एक व्यक्ति जो विधायक है स्थानीय लेवल पर तो वो मंत्री बन सकता है, और अगर मान लीजिए कोई मंत्री बन जाता है लेकिन वो विधायक नहीं है तो छः महीने के अंदर अंदर उसको विधायक बनना ज़रूरी है। दरअसल हमारे पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में ये शर्त है कि in order to be a part of executive you need to be a part of legislative. मतलब कार्यपालिका का सदस्य बनने के लिए आपको विधायिका का सदस्य बनना ज़रूरी है। और साधारण भाषा में बोलूं तो अगर आप मंत्री बनना चाहते हैं रूलिंग गवर्नमेंट में तो आपको पहले विधायक बनना ज़रूरी है राज्य स्तर पर। और यही चीज़ केंद्र स्तर पर लागू होती है जो आर्टिकल 75 में बताई गई है, राज्य स्तर वाली 164 में बताई गई है। और केंद्र स्तर पर बताया गया कि अगर आप केंद्र के मंत्री बनना चाहते हैं तो आपको लोकसभा या राज्यसभा का सांसद बनना ज़रूरी है। लेकिन जब आप मंत्री नियुक्त हो रहे हैं उस टाइम ज़रूरी नहीं है कि आप सांसद या विधायक हों, लेकिन जब आप मंत्री बन जाएं तो विद इन सिक्स मंथ आपको विधायक या सांसद बनना। विधायक या सांसद मतलब अगर आप सेंट्रल लेवल की बात कर रहे हैं तो सांसद बनना ज़रूरी है, स्टेट लेवल की बात कर रहे हैं तो विधायक बनना ज़रूरी है। तो याद रखिए ये जो छः महीने वाला प्रावधान विधायकों के लिए आर्टिकल 164 में दिया गया है। तो ऐसा था कि पुष्कर सिंह धामी अपनी विधानसभा सीट हार गए थे। उत्तराखंड यूनी यूनी कैमरल है, इसका मतलब वहाँ पे कोई विधान परिषद है नहीं, सिर्फ विधानसभा है, और वो अपनी सीट हार गए, उसके बावजूद वो मुख्यमंत्री बन गए। तो इसलिए अब उनके लिए कंपलसरी था मुख्यमंत्री बने रहने के लिए कि वो छः महीने के अंदर अंदर किसी विधानसभा सीट से जीते और उत्तराखंड के विधायक बन जाएं, तभी मंत्री पद उनका सलामत रहता, वरना चला जाता। तो बस उनको लड़ाया गया चंपावत सीट से, और भारी मतों से उन्होंने कांग्रेस के प्रत्याशी निर्मला गहतोड़ी को हरा दिया और ये चुनाव जीत गया और इस तरह से उनके मंत्री पद पर जो खतरा बरकरार रहता है वो समाप्त हो गया, उनकी मंत्री पद की जो कुर्सी है वो बच गई। ठीक है, तो याद रखेंगे आप इसके जरिए आर्टिकल 164 जिसमें कोई राज्य का यदि मंत्री है और वो विधायक नहीं बन पाया है, विधायक नहीं है, तो within six month of acquiring the या assuming the post of minister, मतलब मंत्री का पद हासिल करने के छह महीने के अंदर अंदर उसको विधायक बनना जरूरी है। ठीक है, आप इसमें कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि मैम ये विधायक या सांसद दोनों बन सकते हैं क्या? नहीं, अगर स्टेट लेवल के मंत्री हैं तो आपको विधायक बनना जरूरी, भले ही आप सांसद क्यों ना। आपने योगी आदित्यनाथ के फर्स्ट टर्म में देखा ही होगा, वो सांसद थे, पर स्टेट का सीएम बनने के लिए उनको सांसद के पद से इस्तीफा देना पड़ा और फिर वहां पे वो विधान परिषद से जो है विधायक बने। तो स्टेट लेवल पर मंत्री बनना है तो स्टेट का विधायक बनना पड़ेगा, स्टेट लेजिस्लेचर का हिस्सा बनना पड़ेगा, और सेंट्रल लेवल पर मंत्री बनना है तो सेंट्रल लेजिस्लेचर यानी लोकसभा या राज्यसभा का सांसद बनना पड़ेगा। वो वाली बात, सेंट्रल वाली बात आर्टिकल 75 में दी गई है और स्टेट वाली बात आर्टिकल 164 में दी गई है। तो बस इसी चीज को फॉलो करते हुए पुष्कर सिंह धामी ने यहाँ से चुनाव जीता। देखो ये बात इतनी कॉम्प्लिकेटेड क्यों थी, अभी जो मैंने आपको योगी आदित्यनाथ जी की बात बताई या ऐसे और कई आपने सुने होंगे केस जहां पर आपने देखा होगा कि विधायक नहीं है या सांसद नहीं तब भी मंत्री बन गए। तो वो मंत्री पद को बचाने के लिए ये लोग क्या करते हैं, जिन जिन राज्यों में विधान परिषद हैं, जैसे यूपी में इट इज़ वेरी इजी, किसी विधायक को अगर उसने हार भी गया चुनाव तो वहां पर उसे मंत्री बनना बड़ा आसान है क्योंकि वहां पे विधान परिषद भी है। और विधान परिषद क्या होती है, विधान परिषद एक अपर हाउस होती है जिसमें लोग वोट नहीं डालते, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। तो वहां से विधान परिषद से किसी की सीट खाली करवा के उस जीते उस पर्टिकुलर मंत्री को जिसको आपको जिताना है वहां से खड़े करवा दो। विधान परिषद में तो कुछ जो अप्रत्यक्ष निर्वाचन है वही होता है और हमारे जो प्रतिनिधि हैं यानी उसी पार्टी के जो ज़्यादातर लोग हैं वही वोट डालेंगे। अब उसी पार्टी के ज़्यादातर लोग वोट डालेंगे तो उनकी जीत तो निश्चित ही है। तो विधान परिषद से जीतना बड़ा आसान है। वैसे ही सेंटर में अगर आप हार गए हैं, लोकसभा के सदस्य नहीं बन पाए और आपको मंत्री नियुक्त कर दिया गया, ठीक है, जैसे कि कभी स्मृति ईरानी को आपने देखा था, ठीक, कभी आपने पहले अरुण जेटली को देखा था, इन लोग अपना लोकसभा चुनाव हार गए थे लेकिन तब भी मंत्री नियुक्त हो गए थे। तो उसके बाद उनको अलग-अलग राज्यों से राज्यसभा के मेंबर के तौर पर नियुक्त किया गया था, क्योंकि राज्यसभा में भी जो चुनाव होता है वो इनडायरेक्ट होता है, जनता के हवाले नहीं जाता वो चुनाव, है ना। राज्यसभा में किसी भी ऐसे राज्य से आप खड़े करा दीजिए जहाँ की विधानसभा में उस पर्टिकुलर पार्टी की मेजोरिटी है। जैसे मान लो गुजरात से आपने खड़े करा दी किसी बीजेपी कैंडिडेट को जितवाने के लिए, और वहां पे मान के चलिए बीजेपी की गवर्नमेंट है, आपने छत्तीसगढ़ से खड़े करवा दी किसी कांग्रेस को जिताने के लिए, यहाँ पे छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट है, तो उन उन विधानसभाओं में अगर आपकी पार्टी की मेजोरिटी है तो जाहिर सी बात है आपके कैंडिडेट की जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं। अगर बहुत अच्छे समझ में नहीं आ रहा हो तो राज्यसभा चुनाव को देख लीजिए, विधानसभा चुनाव को देख लीजिए। मेरे लेक्चर्स में मैं यूजुअली इसको बता चुकी हूँ, एक बार आप उसको रेफर कर लीजिए कि राज्यसभा में चुनाव कैसे होता है और विधान परिषद और विधानसभा में चुनाव कैसे होता है। कुल मिला के बात यह है कि केंद्र और राज्य स्तर पे अगर किसी मंत्री को विधायक बनना है छह महीने के अंदर तो उच्च सदन से विधायक बनना आसान होता है, क्योंकि वहाँ पे अप्रत्यक्ष चुनाव होता है, वो लोग जनता के हवाले, जनता के जो मत है उनके हवाले नहीं चढ़ते। अप्रत्यक्ष निर्वाचन के हिसाब से विधायक वगैरह उनको वोट डालते हैं और उनका जीतना आसान होता है। लेकिन यहाँ पे केस ये था कि यहाँ पे उच्च सदन है ही नहीं, क्योंकि इंडिया के सभी विधानसभाओं में या मेरे को इंडिया के सभी राज्यों में उच्च सदन नहीं है, ठीक है। सिर्फ छह ऐसे राज्य हैं जहाँ पे आपके उच्च सदन यानी विधान परिषद हैं। तो उत्तराखंड में आपका विधान परिषद नहीं, ये एक सदनी है, विधानसभा है। तो यहाँ पर जो विधायक बनता है वो सिर्फ विधानसभा का विधायक बनता है, उनके पास कोई ऐसा रास्ता नहीं रहता कि वहां पे आप उच्च सदन से बन जाओ, विधान परिषद से बन जाओ। तो इनको फिर से अपने पर्टिकुलर पद पे रहने के लिए फिर से जनता के द्वारा चुना जाना था, जो कि ये चुने गए इस चुनाव में, ठीक है। पहले जब हार गए मुख्यमंत्री बनने के बाद, अभी जो उपचुनाव हुआ उस सीट से, जो चंपावत सीट है, वहां के कैंडिडेट को हटाकर इनको खड़ा कराया गया और फाइनली ये जीत गए और इनका मंत्री पद जो है वो बरकरार रह गया, ठीक है। तो पॉलिटी में जो कुछ भी हो रहे हैं उसको आप स्टैटिक पॉलिटी से ज़रूर रिलेट करिए, उसके पीछे के जो आर्टिकल्स और संवैधानिक प्रावधान है उसे आप ज़रूर देख लें। अभी भी अगर इसके बेसिक कॉन्सेप्ट में कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं कि एक्चुअली में क्या है। बहरहाल न्यूज़ जो है वो ये है कि वर्तमान जो इनकम्बेंट चीफ मिनिस्टर है पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के, वो चंपावत की सीट से उपचुनाव जीत चुके हैं और इस तरह से उनकी जो मुख्यमंत्री की सीट है वो पक्की हो गई। पहले जो विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें वो अपनी सीट खटीमा से हार गए थे, ठीक है। तो ये है आपकी स्टेट के सीएम की न्यूज़। अब बढ़ते हैं हम लास्ट न्यूज़ पे और वो है भारत इजराइल राजनयिक संबंध। तो आप ये पिछले एक दो दिन से न्यूज़ में भी सुन रहे होंगे इस बात पे कि जो इजराइल के उप प्रधानमंत्री, जो वहाँ के रक्षा मंत्री भी हैं, जिनका नाम है lieutenant general R S Benjamin Gad, इन्होंने भारत का दौरा किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। और इसी के साथ ही इंडिया और इजराइल के जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस रहे हैं उसके वे फॉरवर्ड तय किए गए कि आगे की राह क्या होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देखें कि इंडिया और इजराइल ने इंडिया और इजराइल ने अपने राजनयिक संबंधों के 30 साल पूरे होने का एक तो जश्न मनाया।
दरअसल इजराइल जो है उसके करीब एक देशों के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन है। उसका अस्तित्व तो बहुत पहले ही आ गया था, सन 1950 में आ गया था, पर इंडिया और इसराइल के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टेब्लिश हुए थे वो आपके 1992 में हुए थे, उन्नीस सौ बयानवे में। तब से हमारे और इसराइल के बीच में बायलेटरल रिलेशंस हैं, इंडिया एंड इसराइल के बीच में राजनयिक संबंध हैं। तो इस तरह से सन उन्नीस सौ बयानवे से लेकर के अभी अगर आप 2022 तक देखें तो 30 वर्ष पूरे हो जाते हैं हमारे राजनयिक संबंधों को। तो बस इसी उपलक्ष्य में ये मुलाकात रखी गई और इस पर आगे की राह विजन स्टेटमेंट के रूप में जारी किया गया कि आगे हमारे डिप्लोमेटिक बायलेटरल रिलेशंस के क्या विजन होने चाहिए। ठीक, और उसमें बात ये रखी गई कि दोनों पक्षों ने भारत इजराइल रक्षा सहयोग, डिफेंस कोऑपरेशन, वास्तुकला के मौजूदा ढांचे को और मजबूत करने के लिए तथा रक्षा सहयोग पर भारत इजराइल विजन को अपनाया। तो जाहिर सी बात है, दो देशों के बीच में दो मुद्दे तो बहुत कॉमन होते हैं बातचीत में, एक इकोनॉमी, दूसरा डिफेंस। तो इंडिया और इसराइल के बीच में जो विजन स्टेटमेंट रखा गया उसमें ज़्यादातर चर्चाएं डिफेंस को म्यूचुअली स्ट्रॉन्ग करने के ऊपर थी। उसके अलावा आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट से रिलेटेड थी। दोनों ही देश एक दूसरे में निवेश करना चाहते हैं और इसमें ख़ास तौर पर इंडिया का जो मेक इन इंडिया मॉडल है इसको बढ़ावा देना चाहते हैं। तो द्विपक्षीय द्विपक्षीय सहयोग भारत के मेक इन इंडिया विजन के अनुरूप होगा। तो इंडिया में जो मेक इन इंडिया मॉडल है उसके तहत इंडिया जो भी अधोसंरचना का विकास करना चाहता है, मेक इन इंडिया को जो आप कह सकते हैं कि एग्जीक्यूट करना चाहता है, उसमें आम सहमति इसराइल से हमारी बनी है। ठीक है, तो ये जो विजन स्टेटमेंट है कुल मिलाकर के डिफेंस कोऑपरेशन, क्योंकि आप हर जगह देख रहे हैं रक्षा सहयोग के ऊपर ये विजन स्टेटमेंट जारी किया गया, आर्किटेक्चरल वे फॉरवर्ड, और तीसरा ये कि मेक इन इंडिया को बढ़ावा देना। ठीक, मतलब रक्षा, भारत के अंदर प्रोडक्शन को बढ़ाना, और तीसरी बात आर्किटेक्चर में निवेश को बढ़ाना। इन दोनों तीनों चीज़ों पर कुछ आगे की राहें तय हुई। उन्नीस सौ बयानवे से हमारे जो राजनयिक संबंध है उसकी 30 सालों के जो 30 साल पूरे हुए हैं उस पर हमने ये जो बातचीत है उसको एग्जीक्यूट किया। याद रखिए कि इंडिया और इसराइल के जब 1992 में डिप्लोमेटिक रिलेशन एस्टैब्लिश हुए थे तो उस टाइम हम दोनों के बीच में जो व्यापार था वो करीब 200 मिलियन डॉलर का था।
इंडिया और इसराइल के बीच में जो व्यापार था वो 200 मिलियन डॉलर का था। इन 30 वर्षों में अगर आप इस व्यापारिक ग्रोथ की बात करते हैं तो आज के केस में 4.14 बिलियन डॉलर ये पहुंच चुका है, जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपोनेंशियली बढ़ा है। 200 मिलियन डॉलर से ये 4.14 बिलियन डॉलर्स तक के ग्रो कर गया है सन उन्नीस सौ बयानवे से लेकर सन 2022 तक। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था इसराइल के एक डिप्लोमेटिक पार्टनर्स हैं। उसमें अगर आप ट्रेड पार्टनर्स के हिसाब से देखें, व्यापारिक अगर पार्टनर के हिसाब से देखें तो इंडिया एशिया में, गौर से सुनिए, इंडिया एशिया में इसराइल का तीसरा बड़ा व्यापारिक पार्टनर है, यानी कि ट्रेड पार्टनर है, और दुनिया में सातवां बड़ा। क्या कहा मैंने? अगर आप ट्रेड पार्टनर्स की बात करते हैं तो इंडिया जो है इसराइल का एशिया में थर्ड और वर्ल्ड में सेवेंथ सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि हमारे और इसराइल के बीच के जो व्यापारिक संबंध है वो काफ़ी कुछ दोनों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है। ठीक है, तो ये कुछ बातें आपको याद रखना है, बैकड्रॉप में याद रखिए कि हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशंस कब स्टार्ट हुए, कहाँ से कहाँ तक के हमारे जो Economy है या मैं कहूँ हमारे जो हमारा जो ट्रेड है उसकी ग्रोथ इन तीस वर्षों में कितनी हुई, ये याद रखिए। और ये भी याद रखिए कि हमारे और इसराइल के बीच में जितने भी ट्रेड का आंकड़ा आप देख रहे हो उसमें से 50 परसेंट ट्रेड अकेले डायमंड का है। जी हाँ, भारत इसराइल व्यापार में जितना भी व्यापार होता है उसमें 50 प्रतिशत हीरे का ही योगदान है, 50 परसेंट ट्रेड डायमंड का होता है। ठीक है, तो ये कुछ बातें आप बैकड्रॉप में याद रखें। बहरहाल डायनेमिक पार्ट में आप याद रखिए कि कौन आए थे, lieutenant general R S Benjamin Gates, जो वहाँ के उप प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री हैं, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात की। तीस वर्ष पूरे होने पर इन लोगों ने आगे की राह तय की, जिसे उन्होंने विजन स्टेटमेंट कहा। विजन स्टेटमेंट का जो मेन एम्फेसिस था वो रक्षा सहयोग था। क्लियर है बातें? ठीक। सो आई होप आप लोग कहते हैं कि मैम थोड़ा सा आप हट जाया करिए और हमको स्क्रीनशॉट ले लेना चाहिए, तो भाई आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें इस न्यूज़ का। इसके पहले की भी न्यूज़ खोल दे रही हूँ मैं, ताकि अगर आपने नहीं ले पाए होंगे तो उसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो ये तीन चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो आपको इस वीक पॉलिटी के सेक्शन में इंटरनेशनल और नेशनली कवर करनी चाहिए। नोट्स बनाकर रखें, एग्जाम पास आए तो एक बार रिवाइज कर लें। आज की इस वीडियो में इतना ही, अगले हफ्ते हम इस पर्टिकुलर आने वाले वीक के पॉलिटी के current affairs को देखेंगे। Thank you so much.